Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका SuperFastStudyAndExperiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कन्वेयर बेल्ट के पावर कैलकुलेशन के बारे में, यानी कि अगर किसी कन्वेयर बेल्ट में कितने किलोवाट का मोटर लगेगा, उसका पावर कैलकुलेशन हम कैसे करेंगे। इस वीडियो में हम Inclined Conveyor Belt का पावर कैलकुलेशन कैलकुलेट करेंगे और मैं एक एग्जांपल लेकर के आपको कैलकुलेट करके दिखाऊंगा कि हमारा जो कन्वेयर बेल्ट है उसमें कितना किलोवाट का, कितने किलोवाट का मोटर लगेगा या फिर कितने एचपी का मोटर लगेगा। इससे पहले हमने एक वीडियो की है जिसमें हॉरिजॉन्टल कन्वेयर बेल्ट का पावर कैलकुलेशन किया है। तो इस, इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ काफ़ी आसान तरीके से। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम एक एग्जांपल लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास जो कन्वेयर बेल्ट है वो थर्टी टन पर आवर हमको मटेरियल उससे शिफ्ट करना है, ठीक है। थर्टी टन पर आवर, तो उसको अगर हम सिक्सटी से डिवाइड कर देंगे तो हमारा आ गया पर मिनट में, तो ये आ जाएगा पॉइंट फाइव टन पर मिनट या फिर पाँच सौ के जी पर मिनट हमको मटेरियल जो है इस कन्वेयर बेल्ट के थ्रू शिफ्ट करना है। अब देखिए, कन्वेयर बेल्ट का टोटल लेंथ मान लेते हैं अपर साइड और लोअर साइड मिला करके वन एट्टी मीटर है, और फीड जहाँ से जहाँ तक कन्वेयर बेल्ट में मटेरियल फीड हो रहा है, टेल पुल्ली के पास से लेकर हेड पुल्ली तक, वो डिस्टेंस है 85 मीटर, है ना। तो 85 मीटर तक इस कन्वेयर बेल्ट में मटेरियल रहता है। तो अब सबसे पहले हम बेल्ट का स्पीड कैलकुलेशन कर लेते हैं, है ना। तो बेल्ट स्पीड कैलकुलेशन करने के लिए हमें रिक्वायर्ड डेटा क्या क्या चाहिए, मोटर का आरपीएम, गियर बॉक्स का रेशियो और हेड पुल्ली का डायमीटर। मोटर आरपीएम है 1440, गियर बॉक्स का गियर रेशियो है फोर्टी रेशियो वन, जबकि हेड पुल्ली का डायमीटर 400 एम एम है और उसमें लैगिंग लगा हुआ है जिसका थिकनेस 10 एम एम है, तो दोनों साइड करके 20 एम एम, तो हेड पुल्ली का डायमीटर हो गया 420 एम एम। तो अब हम हेड पुल्ली का स्पीड निकाल लेते हैं। हेड पुल्ली का आरपीएम निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, मोटर के आरपीएम को डिवाइड कर देते हैं गियर बॉक्स के गियर रेशियो से। तो 1440 को अगर हम गियर रेशियो कितना है 40, 40 को डिवाइड कर देंगे तो आ जा रहा है 36। तो जो इस कन्वेयर बेल्ट का हेड पुल्ली है वो 36 आरपीएम पे घूमेगा, 36 रिवॉल्यूशन पर मिनट। अब अगर कन्वेयर बेल्ट की हेड पुल्ली एक रिवॉल्यूशन घूमेगी तो वो कितना बेल्ट डिस्प्लेस करेगी, तो वो डिस्प्लेस करेगी अपने सर्क्यूमफेरेंस के जितना, है ना। तो हेड पुली का सर्क्यूमफेरेंस निकाल लेंगे टू पाई आर करके, टू पाई आर को आप पाई डी भी लिख सकते हैं, तो वो आ जाएगा देखिए यहाँ पर 1318.8 एम एम, यानी कि एक बार अगर हेड पुली घूमेगी तो इतने क-, इतने लंबे कन्वेयर बेल्ट को आगे मूव कर देगी, आगे शिफ्ट कर देगी, है ना। तो अब हम 36 रिवॉल्यूशन का निकालते हैं। 36 रिवॉल्यूशन का इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि हम स्पीड निकाले थे हेड पुली का, वो कितना आया था 36 रिवॉल्यूशन पर मिनट।
तो 36 रिवॉल्यूशन में वो कितना बेल्ट को डिस्प्लेस करेगी, 36 मल्टीप्लाई बाय 1.318 मीटर। तो ये आ गया 47.44 मीटर पर मिनट, यानी कि एक मिनट में 47.44 मीटर कन्वेयर बेल्ट जो है वो मूव करेगा, उसका स्पीड है, ठीक है। और अब हम मटेरियल निकाल लेते हैं कि पर मीटर पर, यानी हर एक मीटर पर कन्वेयर बेल्ट पर कितना मटेरियल है। उसके लिए हमें क्या करना है, बेल्ट के कैपेसिटी को डिवाइड कर देंगे बेल्ट के स्पीड से। तो बेल्ट का कैपेसिटी था 30 टन पर आवर, जिसे केजी पर मिनट में करेंगे तो आएगा 500 KG per minute, divided by belt speed जो कि है 47.44 मीटर पर मिनट। तो आंसर आ गया है आपका 10.53 केजी पर मीटर, यानी कि कन्वेयर बेल्ट पर हर मीटर पर 10.53 केजी मटेरियल जो है वो रहता है। अब इस कन्वेयर बेल्ट में कितने मीटर तक मटेरियल शिफ्ट हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह, तो 85 मीटर तक जो है मटेरियल जो है इस कन्वेयर में शिफ्ट हो रहा है, टेल पुल्ली के पास से लेकर हेड पुल्ली तक, है ना। तो उसका वेट निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम वेट कैलकुलेट कर लेते हैं मटेरियल का, तो उसको सिंपली कैलकुलेट कर लेंगे। देखिए 85 मीटर तक मटेरियल है, उसको मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं 10.53 से। 10.53 हम कैलकुलेट किए थे कि कन्वेयर बेल्ट में हर एक मीटर पर 10.53 केजी मटेरियल है। तो टोटल मटेरियल कितना रहता है कन्वेयर बेल्ट पे हमेशा, वो आ गया है 895.05 केजी, ठीक है। तो ये हो गया मटेरियल का वेट बेल्ट में। अब निकाल लेते हैं कन्वेयर बेल्ट का खुद का वेट, ठीक है। तो बेल्ट वेट कैलकुलेट करने के लिए सिंपल सा फॉर्मूला होता है, हमको क्या करना होता है, बेल्ट के वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर देना पड़ता है उसके डेंसिटी से। तो बेल्ट का वॉल्यूम निकलता है length multiply by width multiply by belt thickness, और इसकी belt conveyor की रबर की डेंसिटी होती है 1360 केजी पर मीटर क्यूब। तो वैल्यू पुट कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए बेल्ट का लेंथ है 180 मीटर मल्टीप्लाई बाय बेल्ट का विड्थ जो है 0.650 मीटर, और बेल्ट की थिकनेस जो थी 10 एम एम, उसको मीटर में सबको मीटर में कन्वर्ट कर दिए हैं, मल्टीप्लाई कर दिए बेल्ट की डेंसिटी 1360 से, तो आंसर आ जा रहा है 1591.2 केजी। तो बेल्ट का खुद का वेट है 1591.2 केजी। अब टोटल वेट कैलकुलेट कर लेते हैं। तो टोटल वेट कैलकुलेट करने के लिए दोनों को ऐड कर देंगे, बेल्ट वेट और मटेरियल वेट वेट को। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा 2486.24 केजी। ये हो गया हमारा बेल्ट पर टोटल वेट, बेल्ट और मटेरियल के साथ में, है ना। तो अब हमारा अगला स्टेप है, हम कैलकुलेट करते हैं belt pull. Belt pull calculate करने के लिए क्या करना पड़ता है, टोटल वेट को मल्टीप्लाई कर देना पड़ता है फ्रिक्शन कोफिशिएंट। अब देखिए फ्रिक्शन कोफिशिएंट का यहाँ पर क्या महत्व है, जितने भी कैरिंग आइडलर्स है वो एक फ्रिक्शन डेवलप करेंगे, है ना, फ्रिक्शन क्रिएट करेंगे कन्वेयर बेल्ट पर, तो इसकी वजह से बेल्ट पुल निकालने के लिए हमें उस फ्रिक्शन कोफिशिएंट को पे मल्टीप्लाई कर देना होगा। तो वो फ्रिक्शन कोफिशिएंट की वैल्यू 0.5 हम लेके चलते हैं, मानते हैं, है ना। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ गया 1286.25 केजी। बेल्ट पुल है बारह सौ छियासी दशमलव दो पाँच के जी। अब क्या करेंगे हम, ग्रेविटी पुल कैलकुलेट कर लेते हैं, क्योंकि ये Inclined Conveyor Belt है। तो ग्रेविटी पुल कैलकुलेट करने का सिंपल सा फॉर्मूला होता है, total weight divided by belt length multiply by height. तो बेल्ट लेंथ यहाँ पर 85 मीटर है और हाइट है 20 मीटर, है ना। तो इसका आंसर आ गया, ग्रेविटी पुल हो गया हमारा 585 केजी। अब टोटल पुल कैलकुलेट कर लेते हैं। टोटल पुल कैलकुलेट करने के लिए हमको बेल्ट पुल को ऐड कर देना होगा ग्रेविटी पुल से। तो अब वो आ जाएगा, देख लीजिए 1243.12 प्लस 585, तो ये हो गया 1828.12 केजी। ये हो गया आपका टोटल पुल। अब आपको रिक्वायर्ड पावर कैलकुलेट करना है। तो रिक्वायर्ड पावर कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है, जो टोटल पुल आपने कैलकुलेट किया है उसको मल्टीप्लाई कर देना है बेल्ट के स्पीड से। बेल्ट के स्पीड को मीटर पर मिनट में लेना है। तो टोटल पुल आया था 1828.12 केजी मल्टीप्लाई बाय बेल्ट स्पीड जो हमने सबसे पहले निकाला था 47.48 मीटर पर मिनट। तो ये आ गया रिक्वायर्ड पावर 86,799.13 केजी मीटर पर मिनट। देखिए यूनिट को आप ध्यान दीजिएगा, अभी आया है केजी मीटर पर मिनट पर, है ना। अब देखिए यहाँ पर वन एच पी होता है 4573.1 केजी मीटर पर मिनट, है ना। तो हम क्या करेंगे, जो भी वैल्यू आया उसको इससे डिवाइड कर देंगे तो हमारा आंसर एच पी में आ जाएगा। तो डिवाइड कर रहे हैं तो आंसर आ गया 18.98 एच पी। ये हमारा रिक्वायर्ड पावर है। अब एच पी को किलोवाट में कन्वर्ट करने के लिए उसको 1.34 से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि एक किलोवाट में 1.34 एच पी होता है। तो यहाँ पर आंसर आ गया 14.16 किलोवाट। तो हमारा रिक्वायर्ड पावर जो है इस कन्वेयर बेल्ट को चलाने के लिए वो है 14.16 किलोवाट। लेकिन हम इतने किलोवाट का मोटर नहीं लगाएंगे। इंजीनियरिंग डिज़ाइन में, इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से फैक्टर ऑफ सेफ्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। किसी भी इक्विपमेंट के लिए हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेकर चलते हैं। जितना पावर हमको ज़रूरत है उससे ज़्यादा पावर का हम लगाते हैं। तो हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी यहाँ पर 1.5 ले रहे हैं, तो 1.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे इस वैल्यू को, तो आंसर आ जाएगा 21.24 किलोवाट। यानी कि हम इससे थोड़ा सा ज़्यादा या इसके नियर बाय किलोवाट के मोटर को यूज कर लेंगे। तो यहाँ पर 22 किलोवाट जो है वो सबसे नियर बाय है, तो हम 22 किलोवाट के मोटर को यूज कर सकते हैं यहाँ पर, है ना। तो इस तरह से हम पावर कैलकुलेट कर सकते हैं और मोटर सेलेक्ट कर सकते हैं अपने कन्वेयर बेल्ट के लिए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर 1% भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।